Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, साल 2022 की आने वाली फ़िल्मों में सबसे ज़्यादा सुर्खियों में गदर टू चल रही है। दोस्तों, अनिल शर्मा 20 साल बाद सुपरहिट फ़िल्म गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल गदर टू लेकर आ रहे हैं। गदर टू को नई कहानी के साथ आगे बढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों, क्या आप कह सकते हो गदर टू भी गदर एक प्रेम कथा की तरह तहलका मचाने वाली फ़िल्म बनेगी? तो फ्रेंड्स, हमारे इस सवाल में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जवाब हाँ होगा। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएँगे जो गदर टू को सुपर फ्लॉप कर सकती हैं। वैसे तो दोस्तों, गदर टू का फ्लॉप होना नामुमकिन है। अगर फिर भी यह फ़िल्म एक परसेंट चांस फ्लॉप होती है तो फ़िल्म फ्लॉप होने की कुछ बड़ी वजह हम आपको आज की इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। दोस्तों, गदर एक प्रेम कथा एक पीरियड रोमांटिक एक्शन ड्रामा है जिसे अनिल शर्मा ने बंटवारे और भारत पाकिस्तान की पेचीदगी को मसालेदार जायके से बनाया था। दोस्तों, गदर टू की कहानी को पुरानी स्टार कास्ट के साथ ही आगे बढ़ाया जा रहा है। दोस्तों, निर्माताओं की कोशिश है कि सकीना और तारा सिंह की प्रेम कहानी को नई सीरीज़ से बॉक्स ऑफ़िस पर भुनाया जाए। इसी वजह से लगभग पहले पार्ट की सभी बड़ी स्टार कास्ट को दोहराया गया है। दोस्तों, सनी देओल, अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा का नाम का अनाउंस कर दिया गया है। गदर टू भी अनिल शर्मा ही बनाने जा रहे हैं। फैंस एक बार फिर सनी देओल के भारी भरकम संवादों के साथ देशभक्ति की मसालेदार कहानी की उम्मीद कर सकते हैं। हालाँकि गदर टू का फॉर्मूला कितना मनोरंजक होगा, इस बारे में कुछ कहना जल्दबाजी होगी। दोस्तों, देशभक्ति का रेपर लगाकर भारत पाकिस्तान के बीच की तनातनी को बॉलीवुड आखिर कितने दिनों तक बेच सकता है? कई दिनों तक बेच सकता है। लेकिन कंडीशंस के साथ दोनों देशों के बीच की तनातनी भावुक मुद्दा है जो हमेशा दर्शकों को प्रभावित करता है। लेकिन दोस्तों, फ़िल्मों को अच्छा बनाने के लिए कई सारी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, जैसे अच्छी कहानी, बढ़िया निर्देशन, स्टार कास्ट और प्रोजेक्ट में एक्टर्स टीम का परफॉर्मेंस। अगर दोस्तों पाकिस्तान को लेकर बन रही किसी भी प्रोजेक्ट में ये सब चीज़ें नहीं हैं तो उससे सिर्फ थोड़ी देर के लिए हल्ला मच सकता है। फ्रेंड्स, अगर हम गदर टू के निर्देशन और स्टार कास्ट पर ध्यान दें तो गदर टू के चार बड़े नाम सनी देओल, अमीषा पटेल, उत्कर्ष शर्मा और उनके पिता अनिल शर्मा लंबे वक्त से कोई करिश्मा नहीं दिखा पाए हैं। चारों लगातार नाकामयाबी झेल रहे हैं और सुपर फ्लॉप कहे जा सकते हैं। दोस्तों, कामयाबी तो दूर की बात, सनी देओल तो किसी ढंग की फ़िल्म में भी नज़र नहीं आए हैं। वे ज़्यादातर होम प्रोडक्शन की फ़िल्मों में ही दिखे हैं, जिनका बॉक्स ऑफ़िस पर असर बहुत ही निराशाजनक था। अगर उत्कर्ष शर्मा की बात करें तो तीन साल पहले उन्होंने जीनियस से डेब्यू किया था, लेकिन फ़िल्म कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई थी। जीनियस भी उनके पिता ने ही बनाई थी। इसके बाद उत्कर्ष को दूसरी फ़िल्म नहीं मिली। अब फिर पिता की सक्सेस फ्रेंचाइजी में आ रहे हैं।
अमीषा पटेल तो लगभग फ़िल्मों से गायब हो चुकी हैं। वो कभी कभार बी ग्रेड फ़िल्मों में दिखती हैं। गदर के बाद अनिल शर्मा ने करीब एक दर्जन से ज़्यादा प्रयास किए, पर सफलता ने उनसे मुँह मोड़ लिया। फ़िलहाल तो दोस्तों Gadar two super flop star cast से भरी पड़ी है और ये पहली वजह हो सकती है गदर टू के नाकामयाब होने की। दोस्तों, इसके अलावा भी और चीज़ें हैं जो गदर टू को असफलता का मुँह दिखा सकती हैं। दोस्तों, फ़िल्मों की कहानी में भारत पाकिस्तान होने के बावजूद भी चीज़ें बेहतर नहीं हुई हैं। यहाँ तक कि जंग पर बनी हुई फ़िल्मों का हाल भी बहुत ख़राब रहा है। इसका उदाहरण तो हाल ही में दिखाई दिया जब भुज the pride of India उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान के बीच हुई जंग की एक महत्वपूर्ण कहानी पर बनी फ़िल्म को दर्शकों ने नकार दिया। फ़िल्म की खूब चर्चा भी हुई, हालाँकि रिलीज़ के बाद दर्शकों को प्रभावित करने में नाकाम रही। जबकि भुज के साथ आई कारगिल जंग पर बनी बायोपिक फ़िल्म शेरशाह ने ज़बरदस्त करिश्मा दिखाया। ओटीटी पर इसे खूब पसंद किया गया। तो दोस्तों, कोई ज़रूरी नहीं है कि गदर टू में भारत पाकिस्तान की तनातनी की कहानी दिखाई जाए तो वह गदर एक प्रेम कथा की तरह ही धमाल मचाए। दोस्तों, गदर अलग ज़माने की फ़िल्म थी। 20 साल पहले माहौल अलग था और दर्शक अलग थे। तब सोशल मीडिया नहीं था, स्मार्टफ़ोन नहीं आया था। फ़िल्में एक अलग ही आधार पर खड़ी होती थीं, खासकर सनी देओल की फ़िल्में जिनका साउंड बहुत ही लाउड होता था। बॉर्डर या गदर एक प्रेम कथा इसका तगड़ा उदाहरण है। चीखने चिल्लाने को भी दर्शक पसंद करते थे। स्वाभाविक है कि हैंडपंप उखाड़ना और एक निहत्थे हीरो का पूरी पाकिस्तानी सेना को नाको चने चब्बा देना दर्शकों को भा रहा था। दोस्तों, 20 साल में सिनेमा यथार्थ के ज़्यादा करीब हुआ है और ज़बरदस्ती का चीखना चिल्लाना कम हुआ है। डिजिटल युग ने दर्शक और उनकी पसंद में बदलाव किया है। दोस्तों, अनिल शर्मा के सामने सबसे बड़ी चुनौती यही है कि वो 20 साल पहले बनी कहानी को 20 साल बाद आगे कैसे बढ़ाएँगे। दोस्तों, यह मुश्किल इसलिए भी है कि सनी का अंदाज पुराना ही दिखता है। हालाँकि उत्कर्ष शर्मा के ज़रिए कहानी को नए ज़माने में सेट करने के बेहतर मौके होंगे। दोस्तों, साफ़ है कि गदर टू की कहानी बंटवारे और भारत पाकिस्तान के रिश्तों की गुत्थमगुत्थी को ही दिखाएगी। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं है कि बॉलीवुड की तमाम देशभक्ति फ़िल्में भारत पाकिस्तान की तनातनी पर आधारित हैं। अकेले सनी देओल ने ही कई ऐसी फ़िल्में की हैं जो कामयाब रही हैं। इसमें बॉर्डर और गदर एक प्रेम कथा सबसे ज़्यादा अहम है। दोस्तों, गदर टू की कहानी में पाकिस्तान का होना तभी काम करेगा जब उसे प्रभावी तरीके से दिखाया जाएगा। फ्रेंड्स, अनिल शर्मा के पास सिर्फ़ एक ही रास्ता है कि वो गदर टू को गदर से ज़्यादा प्रभावी बनाएँ, क्योंकि इसके अलावा उनके पास कोई विकल्प नहीं है। दोस्तों, मौजूदा सियासी माहौल को गदर टू के लिए एकदम सटीक माना जा सकता है। भारत पाकिस्तान के रिश्तों में तल्खी पहले की तरह ही है। अफ़गानिस्तान में तालिबान शासन के बाद कश्मीर में आतंकी फिर मुँह उठाते दिख रहे हैं और देश के अंदर राष्ट्रवादी भावनाएँ उफान पर हैं।
दोस्तों, ये चीज़ें फ़िल्म को फ़ायदा पहुँचाने वाली भी मानी जा सकती हैं। लेकिन दोस्तों, जैसे हमने आपको वीडियो में पीछे भी बताया है, फ़िल्म की स्टार कास्ट का काफ़ी समय से किसी भी अच्छी फ़िल्म में न दिखाई देना, फ़िल्म की कहानी वहीं भारत पाकिस्तान की तनातनी पर बनी हो, तो ये चीज़ें फ़िल्म को बहुत बड़ा नुकसान भी पहुँचा सकती हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट कर देना और अगर आप इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना।